नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित, मैं आपका डिजिटल मेंटर aanav creations में। तो आज हम आपके लिए एक नई वेबसाइट लेकर आए हैं, yaymicro करके, जो आपके पास जो आपकी फ़ोटोज़ हैं या आपका vectors है या कुछ भी है, उनको सेल करने के लिए आपके काम आएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दीजिए ताकि आपको आने वाली हर वीडियो आसानी से मिल पाए। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको मैं कंप्लीट प्रोसेस अच्छे से समझा सकूँ। आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सो वेलकम बैक फ्रेंड, जैसे मैंने आपको बताया हम लोग आ गए हैं अपने पेज पे। yaymicro की वेबसाइट है ये, ठीक है। अगर मैं यहाँ से इतना यूआरएल हटा के आपको वेबसाइट प्रॉपरली दिखाऊं कि ये कैसी है तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगी, ठीक है। जो इसकी रॉयल्टी फ्री images होती हैं वो ये डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स पे अपडेट करता है, ये अपनी खुद की वेबसाइट पे कभी नहीं सेल करता, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स पे जितना भी होगा वहाँ पे सेल करेगा। तो हमें क्या करना है, अपना यहाँ पे how to sell photos देखना है कि ये कैसे सेल करता है। फिफ्टी परसेंट तक का कमीशन आपको देगा, ठीक है। और ये हर तरह की फ़ोटोज़ एक्सेप्ट करता है, एडिटोरियल, कमर्शियल, सब जगह की। देख सकते हो ये नॉर्वे की कंपनी है, ये भी बाहर की है, डॉलर्स में ही आपको देगी। इसके कुछ पिक्सल्स हैं, सिक्स मेगा पिक्सल्स फ़ोटो होना चाहिए, मतलब ऐसा कुछ होना चाहिए। अदरवाइज आप अपना वेक्टर इसमें डालो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वो भी अप्रूव्ड ये कर देगा, ठीक है। और इसमें आप रेफरल प्रोग्राम भी यूज़ कर सकते हो इफ़ यू वांट। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए साइन अप शुरू करते हैं इसमें, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिंक बना के रखा हुआ है अपने लिए, आप भी ऐसे बना के रख लीजिए। तो मैं यहाँ से साइन अप करता हूँ, क्लिक, ठीक है। मैं यहाँ से अपना user name, password, confirm password, email address, country, ये तीन चार चीज़ें यहाँ पे लिख के और मैं साइन अप करूँगा, ठीक है। उसके बाद आपको मिलता हूँ अंदर। जैसे ही आप इसको साइन अप कर लेंगे तो आपको ये कुछ इस तरह से चीज़ें दिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम माई अकाउंट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे ही आप माई अकाउंट पे क्लिक करते हो तो नीचे उसके बाद हमें अपना अभी कंट्रीब्यूटर अकाउंट यहाँ पे बनाना होगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से साइन अप पे दोबारा से क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये कह रहा है कि हमें अपना ईमेल एड्रेस वेरीफाई करना है, ठीक है, टू वेरीफाई ऑन माय प्रोफाइल। तो मैं, मैं अपना माय प्रोफाइल पे क्लिक करने वाला हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे ही मैंने यहाँ पे ईमेल कंफर्मेशन के लिए भेजा, उन्होंने मुझे प्लीज़ कंफर्म ईमेल का एक मेल भेजा है, ठीक है, जिसमें मैं अपना यहाँ पे ईमेल कंफर्म करूँगा। यहाँ पे ये लिंक दिया हुआ है नीचे, ठीक है, जैसे ही मैं इसको कंफर्म करता हूँ ये मुझे एज ए कंफर्मेटर ऑन कर देगा। उसके बाद जैसे ही आप इस पर कंफर्मेशन आपका हो जाएगा तो ये आपकी कुछ डिटेल्स मांगेगा जो आपको यहाँ पे भरनी है, और कंट्रीब्यूटर की टर्म्स होती हैं, तो ये अपनी ये डिटेल्स हमेशा करेक्ट भरिएगा। मैं करेक्ट करके साइन अप करके आपको नेक्स्ट पेज पे मिलता हूँ। तो जैसे ही मैं अपना आ, अंदर आ चुका हूँ तो आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे my portfolio, uploading, sales statistics, request pay out, ये कुछ चीज़ें यहाँ पे आ गई हैं। तो मैं यहाँ से अपलोडिंग पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही आप अपलोडिंग पे क्लिक करोगे आपके पास ये बोलेगा कि आप लॉगिन कर लीजिए अपने कंट्रीब्यूटर अकाउंट में। तो मैं यहाँ से लॉगिन पे क्लिक करूँगा। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप अपने जो सारे पासवर्ड्स हैं उनको सेव करके रख लीजिए, ठीक है। तो दिस टाइप ऑफ आप इसको यूज़ कर सकते हो। हाँ, अगर आपके पास बहुत सारी फाइल्स हैं तो आप अपना एफटीपी भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये एफटीपी इनका है F T P dot yaymicro dot com, जो मैंने आपको पहले बताया था एक्सपिक्स करके, उसका मैं एक प्रॉपर क्लास रखने वाला हूँ कि उसमें कैसे अपलोडिंग होती है, डोंट वरी, ठीक है। तो वो मैं आपको प्रॉपर क्लास रखूँगा उसके लिए, ठीक है। तो आप यहाँ से कर सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करके भी आप यहाँ पे फाइल्स अपलोड कर सकते हो, जैसे मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ अभी। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अपनी एक फाइल जिसका नेम है टू, उसको यहाँ पे ब्राउज करके सेट कर दिया है। मैं यहाँ पे सबमिट कर रहा हूँ। जैसे ही मैं सबमिट करूँगा ये अपलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। It will take some time to get it done, so we have to wait. आप देख सकते हो मेरी फाइल अपलोडिंग कंप्लीट हो चुकी है, यहाँ पे डिस्क्राइब में आ चुकी है, ठीक है। तो डिस्क्राइब में यहाँ पे मेरी वो फोटो दिखेगी। यहाँ पे आपको उसका टाइटल देना है, डिस्क्रिप्शन देनी है और मिनिमम पाँच मैक्सिमम फिफ्टी कीवर्ड्स भी लगाने हैं, ठीक है। ये मैक्सिमम एक्चुअली में और कैसे होगा, आप इसको जो पहली क्लासेस हैं आपको समझाया हुआ है सेम वैसा ही है। फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, I will definitely guide you, ठीक है। सो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you very much, have a good day.